दोस्तों, आज मैं आपके लिए ठंडा pizza गर्म करने का एक इतना बढ़िया और शानदार तरीका लाई हूँ, जिसे यूज करने के बाद आप ये भूल ही जाएँगे कि ये pizza ठंडा भी हुआ करता था। इतना फ्रेश हो जाएगा, इतने अच्छे से गर्म हो जाएगा जितना कि आप जब ऑर्डर करते हैं और आपको तुरंत खाने को मिलता है। इसके लिए आपको क्या करना है कि है ना, तवा या फिर है ना पैन अच्छे से गैस पे गर्म कर लेना है और फिर उसकी फ्लेम को लो कर देना है और उसके ऊपर फिर ठंडा pizza रख देना है और फिर उसके कॉर्नर पे pizza के चारों ओर दो से तीन आइस क्यूब डाल देनी है और फिर उस pizza को आइस क्यूब के साथ एक ढक्कन लगा के ढक देना है। फ्लेम को लो ही रखना है। दो से तीन मिनट के लिए ऐसा करना है। दो से तीन मिनट के बाद जब आप ढक्कन हटाएँगे तो आप हैरान हो जाएँगे, pizza इतना अच्छे से गर्म हो जाता है कि आप पूछिए मत, एकदम अच्छे से फूल जाता है। ठंडा होने पे ना pizza जम जाता है, लेकिन ये देखिए गर्म हुआ तो pizza कैसे अच्छे से फूल गया है और ये ना नीचे से जलता भी नहीं है और इसकी चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम गर्मा गर्म फ्रेश pizza के जैसे। आप ना ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि ये ना कैसा लगा मेरा तरीका।